आज हम सीखेंगे परिमे संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपन्ड पिछली कक्षा में हमने एक संख्या रेखा यानी नम्बलाइन बनाकर इस पर पूर्णांकों को निरूपित किया इस संख्या रेखा पर शून्य के दाई और धनात्मक पूर्णांक यानी पॉजिटिव इंटीजर्स और शून्य के बाई और रिनात्मक पूर्णांक यानी नेगेटिव इंटीजर्स को दर्शाया जाता है किनी भी दो पूर्णांकों के बीच की दूरी इकाई दूरी कहलाती है चलिए शून्य से एक के बीच की इकाई दूरी के दस बराबर भाग बनाए इस तरह से इन में से प्रत्य एक भाग इकाई दूरी का एक बटे दस भाग होगा यदि हम शूनि से शुरवात करें तो एक भाग लेकर संख्या रेखा पर संख्या एक बटे दस दर्शाई जा सकती है इसी तरह दो भाग लेने पर दो बटे दस, तीन भाग लेने पर तीन बटे दस इत्यादी भाग दर्शा सकते हैं इसी तरह दस में से दस भाग लेकर एक संपूर्ण यानी एक दर्शा सकते हैं। अभी अभी हमने संख्यारेखा पर परिमे संख्याओं को अंकित किया है। चलिए परिमे संख्याओं का संख्यारेखा पर निरुपन विस्तार से समझे। मान लीजिए हमें परिमेय संख्या रिंड 5 बटे 6 को संख्या रेखा पर निरुपित करना है वीडियो रोग कर पहले आप इसे संख्या रेखा पर निरुपित करने का प्रयास केजिए चलिए हम बताते हैं यहां परिमेय संख्या रिन 5 बटे 6 एक रिनात्मक परिमेय संख्या यानि निगेटिव राशनल लंबर है हम जानते हैं कि संख्या रेखा पर एक संख्या से छोटी संख्या को उसके बाई तरफ और बड़ी संख्या को उसके दाई तरफ दर्शाया जाता है चुकि सभी रिनात्मक परिमिय संख्याओं का मान 0 से कम है इसलिए इनका स्थान 0 के बाई ओर है इसलिए रिन 5 बटे 6 का स्थान भी 0 के बाई ओर होगा चलिए रिन चिन्न को थोड़ी देर के लिए नजर अंदास करें अब हम देखते हैं कि 5 बटे 6 में अंच 5 हर 6 से छोटा है इससे यह ग्याद होता है कि 5 बटे 6 यह संख्या एक से यानि की इकाई से छोटी है इससे हमें यह पता चलता है कि रिन 5 बटे 6 का स्थान 0 और रिन 1 के बीच है रिन 5 बटे 6 का सटीक स्थान ग्याद करने के लिए हम 0 से रिन 1 की बीच की दूरी को 6 पराबर भागों में विभाजित करेंगे इस तरह इन 6 भागों में से किने भी दो क्रमागत भागों के बीच दूरी होगी 1 बटे 6 परिमेय संख्या रिन 5 बटे 6 का अंच हमें बताता है कि हमें 0 के बाई और 1 बटे 6 दूरी के 5 भाग लेने होंगे इससे हमें रिन 5 बटे 6 का सटीक स्थान प्राप्त होगा अब क्या आप 15 बटे 4 को संख्या रेखा पर निरुपित कर पाएंगे वीरियो रोक कर प्रयास कीजिए चलिए हम बताते हैं 15 बटे 4 एक धनात्मक परिमें संख्या है इसलिए यह शूने के दाई और है हम 15 बटे 4 को 3 और 3 बटे 4 इस प्रकार लिख सकते हैं इससे हमें पता चलता है कि यह परिमें संख्या 3 और 4 के बीच में है सटीक स्थान ग्याद करने के लिए हम 3 और 4 के बीच की इकाई दूरी को 4 बराबर भागों में विभाजित करेंगे अब हम 3 पूर्ण और 1 बटे 4 दूरी के 3 भाग लेकर संख्या 3 और 3 बटे 4 यानि 15 बटे 4 दर्शाएंगे अब आप किसी भी परिमें संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित अवश्य कर पाएंगे आज हमने सीखा परिमें संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपन अगले वीडियो में इनसे संबंदित कुछ दिलचस्प उधारन देखेंगे झाल झाल झाल